नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, कभी-कभी हमारे साथ बहुत अच्छा व्यवहार होने लगता है, बहुत अच्छा हमारा जीवन और हमारा अच्छा दिन गुजरने लगता है और कभी अचानक ही हमारा जीवन ही बदल जाता है। हमारे जीवन में अचानक ही बहुत मुश्किलें आ जाती हैं, बहुत बड़ी-बड़ी परेशानियां हमें घेर लेती हैं। यह सभी चीजें हमारे कर्मों पर ही आधारित होती हैं। वह सभी चीजें जो हमारे आसपास होती हैं, चाहे वह लोग हो, कोई वस्तु हो, हमारा घर, हमारे घर की दिशा या फिर घर के अंदर रखा हुआ कोई भी सामान, उसकी स्थिति आदि, ये सभी निर्भर करती है कि आपके जीवन में आपको दुर्भाग्य घेर लेगा या फिर आपका दिन और आपका समय अच्छा बीतेगा। कितनी ही बार ऐसा होता है कि जो चीजें हमारे लिए लक्ष्मी प्रदायक होती हैं, हमें पता नहीं। दोस्तों, राहु और केतु बेहद ही क्रूर ग्रह हैं, लेकिन काफी कम ही लोग जानते हैं कि जब भी किसी की कुंडली में राहु व केतु बलवान होते हैं तो लॉटरी व सट्टा लगने के प्रबल योग बनते हैं। यानी कि अचानक से धन मिलना, गड़ा हुआ धन मिलना या फिर धन आने के मार्ग खुल जाना, ये सभी राहु और केतु जब आपकी कुंडली में प्रबल होते हैं तब आपको ऐसे योग बनने लगते हैं। जब भी किसी व्यक्ति का राहु और केतु बलवान होता है तो ऐसा व्यक्ति अपने आप में मायावी शक्तियां समेटे हुए होता है। दोस्तों, राहु और केतु जितने ज्यादा क्रूर होते हैं उतने ही ज्यादा रहस्यमय भी होते हैं और ऐसे ही लोगों पर अचानक से माता लक्ष्मी मेहरबान हो जाती हैं और धन की प्राप्ति होती है। तो दोस्तों, आज की जो वीडियो है जिसमें हम आपको उपाय बताएंगे, इसे करने से राहु और केतु तो बलवान होते ही हैं, साथ ही माता लक्ष्मी प्रसन्न होकर धन आगमन के सभी मार्ग खोल देती है। होता है उन चीजों को हम नजरअंदाज करने लगते हैं, योग्य मान सम्मान उन्हें नहीं दे पाते हैं, घर में सही जगह सही स्थान उन्हें हम नहीं दे पाते हैं। इसे कुछ इस प्रकार से समझिए कि जो हमारे शुभ चिंतक होते हैं वे हमसे दूर होते हैं, वहीं जो गुप्त शत्रु होते हैं, जो हमारा अहित चाहते हैं, वे हमसे मीठा मीठा बोलकर हमारे आसपास ही रहते हैं और हमारा लगातार अहित करते रहते हैं। ऐसे में व्यक्ति को दुर्भाग्य का शिकार होने से और नीचे गिरने से कोई भी नहीं रोक सकता है। उसी प्रकार से जब हमारे घर में कुछ लक्ष्मी प्रदायक चीजों का हम योग्य मान सम्मान नहीं देते हैं, उन्हें स्थान नहीं देते हैं, तो उस प्रकार से दुर्भाग्य और नकारात्मक ऊर्जाएं, नकारात्मक शक्तियां, नेगेटिव एनर्जीज आपको चारों ओर से घेर लेती है और आपके ऊपर अपना पूरी तरह से प्रभाव दिखाने लगती है। वहीं यदि आप कुछ ऐसा कार्य कर लेते हैं जिसकी वजह से आपकी वे रुकी हुई पॉजिटिव एनर्जी यानी शक्ति प्रदायक चीजें, लक्ष्मी प्रदायक चीजें जब आपको अपना असर दिखाने लगे, उन्हें कर लेते हैं, तो आपके जीवन में दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की होने लगती है। आज ऐसी एक चीज के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूं। दोस्तों, हम आपको यह सभी जानकारी बड़ी ही मेहनत से ढूंढ के आपको निकाल के आपके लिए सरल रूप से प्रस्तुत करते हैं, तो आप भी एक बार अवश्य ही वीडियो को लाइक करें, कमेंट में जय बजरंग बली बोले और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें ताकि हम आपके लिए हर रोज लाते रहें ऐसे ही ज़बरदस्त वीडियो जिनसे आप अपने जीवन को सुखमय बना सकें और जी सकें एक सुखमय जीवन। तो अब बात करते हैं आज के टॉपिक के बारे में। दोस्तों, जिस प्रकार से धनतेरस या दीपावली के दिन लक्ष्मी को अपनी ओर आकर्षित करने के लिए झाड़ू की पूजा की जाती है, गंदगी साफ़ करने वाली एक वस्तु झाड़ू, जहाँ पर आपको लक्ष्मी समान स्वरूप में आपको फल प्रदान करती है, आशीर्वाद प्राप्त देती है, वहीं आपको कचरे के डब्बे का भी सही प्रकार से इस्तेमाल अगर आप करते हैं तो माता लक्ष्मी के स्वरूप से कम नहीं होता है। क्योंकि दोस्तों, आपके घर की गंदगी को हटाती है, आपके दुर्भाग्य को हटाती है झाड़ू, इसीलिए तो उसे लक्ष्मी का रूप माना जाता है और इसे लक्ष्मी का रूप मानकर इसकी पूजा की जाती है। और जो लोग सच्चे मन से झाड़ू की पूजा करते हैं उन्हें लक्ष्मी की प्राप्ति भी होती है। उसी प्रकार से घर में जहाँ कचरा फेंका जाता है, यानी कि आपके कचरे का डब्बा, ये आपके सभी प्रकार की नेगेटिव एनर्जी को इकट्ठा करके आपके घर से बाहर फेंकने का ही तो एक मार्ग है। इसीलिए आपको कचरे के डब्बे का अगर आप सही प्रकार से कलर यानी कि रंग नियुक्त करते हैं, सही दिशा में रखते हैं और सही प्रकार से चीजों का इस्तेमाल करते हैं, तो आपके जीवन में सौभाग्य आने से कोई भी नहीं रोक सकता है। सबसे पहले तो आपको कचरे के डब्बे का रंग सुनिश्चित करना चाहिए। यदि आपका मूलांक एक है तो आपको नीले रंग के डब्बे का इस्तेमाल करना चाहिए, दो है तो लाल रंग का इस्तेमाल करना चाहिए, तीन है तो सफेद रंग का इस्तेमाल करना चाहिए, चार है तो पीले रंग के डब्बे का इस्तेमाल करें। यदि मूलांक पांच है तो हरे रंग के डब्बे का इस्तेमाल करें और यदि मूलांक छह है तो पिंक कलर के डब्बे का इस्तेमाल करें। सात रंग के मूलांक वाले व्यक्ति स्लेटी रंग का इस्तेमाल करें और आठ रंग के मूलांक, आठ नंबर, आठ मूलांक वाले व्यक्ति काले रंग के कचरे के डब्बे का इस्तेमाल करें। वहीं नौ मूलांक वाले व्यक्तियों को मरून रंग के कचरे के डब्बे का इस्तेमाल करना चाहिए। वहीं दस मूलांक वाले व्यक्तियों को पर्पल कलर के कचरे के डब्बे का इस्तेमाल करना चाहिए। अब आपको बताएँ कि आपके मूलांक को कैसे जानेंगे कि आपका मूलांक क्या है। जिनका एक से लेकर नौ तारीख तक में जन्म हुआ है उनका तो मूलांक वही है, लेकिन जिसका दस या दस से ज्यादा की तारीख में जन्म हुआ है तो उन्हें अपने बाकी के दोनों अक्षरों को जोड़ लेना है। जैसे कि यदि किसी व्यक्ति का जन्म ग्यारह तारीख को हुआ है तो एक और एक हुआ दो। किसी का अगर मान लीजिए पंद्रह तारीख को जन्म हुआ है तो एक और पांच हुआ छह, तो उसका मूलांक हुआ छह। इसी प्रकार से सभी मूलांक एक से लेकर नौ व शून्य तक होंगे, यानी कि दस तक होंगे। अपने अपने मूलांक के हिसाब से, अपने अपने मूलांक के अनुसार ही कचरे के डब्बे का कलर सुनिश्चित करें और अपने घर में स्थापित करें। यदि आप अपने मूलांक के अनुसार कचरे का डब्बा नहीं लाना चाहते हैं तो आप काले रंग के कचरे का डब्बा, कोई भी मूलांक के व्यक्ति काले रंग के कचरे के डब्बे को अपने घर में लाकर रख सकते हैं और उसमें कचरे को डाल करके अपने घर से फेंक सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, आपके घर में सभी पॉजिटिव एनर्जी यानी कि सकारात्मक ऊर्जाओं के आने की दिशा है, वो पूर्व दिशा है। इसीलिए कभी भी अपने घर की रसोई में या फिर अपने घर में जहां भी आप कचरे का डब्बा रखते हैं, उसका ध्यान रखें कि पूर्व दिशा की ओर बिल्कुल भी ना रखें। वहीं घर के मुख्य दरवाजे से बाहर की ओर कभी भी कचरे का डब्बा नहीं रखना चाहिए। दोस्तों, घर के मुख्य द्वार यानी कि घर के मुख्य जहां से अंदर आने का रास्ता होता है, वहां पर दीपक लगाए जाते हैं। दीपक लगाकर घर में सकारात्मक ऊर्जाओं को प्रवेश करने के लिए न्योता दिया जाता है। माता लक्ष्मी के आने का स्थान है घर का मुख्य दरवाजा और वहीं पर सकारात्मक ऊर्जाएं भी आती है। इसीलिए कभी भी कचरे के डब्बे को मुख्य दरवाजे पर नहीं रखना चाहिए। यह आपके घर में नकारात्मक ऊर्जाओं को आमंत्रित करता है। इसे सदैव घर के पीछे की ओर रखना चाहिए। वहीं आज की इस वीडियो में हम आपको ये बताने वाले हैं कि कचरे के डब्बे में ऐसी क्या चीज डाल दें जिसकी वजह से आपकी पूरी जिंदगी ही बदल जाए, आप अरबों में खेलने लगे। दोस्तों, जब भी कभी घर में झाड़ू लगाई जाती है तो वह प्रकार, हर प्रकार की गंदगी को, चाहे वह दिखने वाली धूल मिट्टी आदि हो या फिर आपके दुर्भाग्य संबंधी गंदगी हो या नकारात्मक ऊर्जा हो, सबको इकट्ठा करके आपके घर के कचरे के डब्बे में डाल दिया जाता है। आपके कचरे का डब्बा आपके लिए हर प्रकार की नकारात्मक ऊर्जाओं को अपने अंदर अवशोषित किए होता है। इसीलिए आप क्या करें, जब भी अपने घर में झाड़ू लगाएं तो उससे पहले घर में थोड़ा-थोड़ा एक-एक चुटकी नमक छिड़क दें और जब झाड़ू लगा करके आप कचरे को उसमें डालेंगे, कचरे के डब्बे में डालेंगे, तो वह नमक के साथ ही चला जाएगा और हर प्रकार की नमक जो होता है, हर प्रकार की नकारात्मक ऊर्जाओं को अपने अंदर खींच लेने वाला होता है। इसीलिए आपके हर प्रकार की नकारात्मक ऊर्जा को वह अपने अंदर अवशोषित कर लेता है, अपने अंदर इकट्ठा कर लेता है। उसका कोई भी दुष्प्रभाव घर के किसी भी सदस्य पर पड़ने नहीं देता है। इसके अलावा आपको क्या करना है कि जब भी आप कचरे का डब्बा खाली कर दें और दोबारा कचरा भरने के लिए उसे आप अपने घर में रख लें, तब आप क्या करें, आप थोड़ा सा बाजार से सेंधा नमक लेकर आए, साबुत नमक लेकर के आए और उसकी छोटी सी डली, छोटा सा हिस्सा, छोटा सा टुकड़ा आप कोई भी कचरा उसमें डालने से पहले ही आप उस कचरे के डब्बे में थोड़ा सा डाल दीजिए। और उसके बाद प्रतिदिन जो हमने आपको बताया कि घर में पहले एक एक चुटकी सफेद नमक जो अपने घर में खाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है उसे छिड़क लीजिए और उसके बाद आप झाड़ू लगा करके उसे कचरे के डब्बे में सारा कचरा भर लें। और जब पूरा एक हफ्ता, दो हफ्ता या फिर जितने दिन बाद भी आप कचरे का डब्बा भर जाता है आप फेंकते हैं, उसके बाद फेंक दें और उसके बाद जब दोबारा से इस्तेमाल करें तो आप थोड़ा सा नमक दोबारा डालें और फिर उसे इसका इस्तेमाल करें। आप देखेंगे कि आपकी जिंदगी में हर प्रकार के पॉजिटिव चेंज होने लग जाएंगे, यानी सकारात्मक बदलाव आपकी जिंदगी में आने लगेंगे। आपकी हर प्रकार की समस्याएं जो अब तक आपके जीवन में आड़े आ रही थी वह सभी दूर हो जाएंगी। हर प्रकार की मुश्किलें अब आसान होने लगेंगी। हर प्रकार की समस्याओं का अंत स्वतः ही होने लगेगा। लक्ष्मी आवक आपके लिए ये कचरे का डब्बा बन जाएगा।
जिस घर में भी झाड़ू की पूजा की जाती है और साथ ही कचरे के डब्बे के साथ यह उपाय किया जाता है, वहां पर लक्ष्मी का आना निश्चित रूप से ही है। बस आप घर में सुबह सुबह जल अवश्य छिड़कें घर के दरवाजे के बाहर और शाम के समय तुलसी की पूजा करें, तुलसी पर दीपक जलाएं या फिर घर के मुख्य दरवाजे पर एक दीपक अवश्य जलाएं, तो आपके घर में लक्ष्मी माता को अवश्य ही आना होता है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए दे हमें इजाजत, धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। जय बजरंगबली, जय माता दी, जय मां लक्ष्मी।